हेलो फ्रेंड्स, मैं राघवेंद्र आप सभी का कंपटीशन कम्युनिटी के यूट्यूब मंच पे स्वागत करता हूं। चलिए देख लेते हैं इस हफ्ते के मुख्य अपडेट्स क्या रहे। देखिए, इसी हफ्ते हमने राष्ट्रपति भवन के जो पीछे का गार्डन है उसका नाम हुआ करता था मुगल गार्डन, इसका नाम बदलकर अब इसका नाम कर दिया है अमृत उद्यान। चलिए थोड़ा सा इसके बारे में देखते हैं। इसमें पानी होनी है, पूरा फूल वूल बहुत सारे लगे हैं, लगभग तेरह एकड़ में ये फैला हुआ है। देखिए हुआ क्या कि 1911 में 1911 में कोलकाता से दिल्ली राजधानी ट्रांसफर हुई, ठीक है, और इंग्लैंड से एडविन लुटियंस को बुलाया गया था और आपके राष्ट्रपति भवन बनाने के लिए। उसी ने ये गार्डन भी बनवाया है जिसका नाम आज क्या है, मुगल गार्डन। गार्डन। अब इसको बदल देंगे और बदल का क्या नाम रखेंगे, अमृत उद्यान। देखिए अमृत उद्यान इसलिए, उद्यान का मतलब होता है गार्डन ही होता है, हिंदी है। अमृत का मतलब देखो क्यों अमृत रखे हैं, क्योंकि देखिए हम लोग आजादी के पचहत्तरवें वर्षगांठ मना रहे हैं और पचहत्तरवें वर्षगांठ मनाने के उपलक्ष्य में हमने मुगल गार्डन को क्या कर दिया है, अमृत उद्यान कर दिया है, ठीक है। तो अमृत से ऐसे जोड़ कर रखना, आजादी के पचहत्तरवें वर्षगांठ के उपलक्ष्य में हमने क्या किया है, अमृत उद्यान नाम किया है। ये देखो मुगल गार्डन का मतलब ये मुगलों ने नहीं बनाया है, ये मुगल गार्डन एक टाइप है, ठीक है, एक टाइप है कहने का मतलब है गार्डन का एक प्रकार है, ठीक है, मुगल लोग बनाते थे पहले, वैसी टाइप है। इसमें ना देखिए मुगल गार्डन की विशेषता यह है कि इसमें पानी वगैरह ज्यादा रहता है। देखिए जैसे ये देखेंगे इसमें पानी वगैरह है, ठीक, तो मुगल गार्डन का एक प्रकार है। ऐसे ही गार्डन ना और भी क्षेत्रों में आपको मिल जाएंगे, जैसे कि आपका श्रीनगर में मिल जाएगा, ठीक, और आगरा में मिल जाएगा। तो ये मुगल गार्डन एक मुगलों ने नहीं बनाया है, मुगल गार्डन एक प्रकार है गार्डन का, ठीक है। अब इसका नाम किस क्या कर दिए है, अमृत उद्यान कर दिया है। किसने बनाया है तो एडविन लुटियंस। एडविन लुटियंस ने राष्ट्रपति भवन और ये जो मुगल गार्डन है ये बनवाया था, ठीक है। उसको बुलाकर लाए थे राष्ट्रपति भवन बनवाने के लिए। जो रायसीना हिल्स है उसको तोड़कर ये राष्ट्रपति भवन और ये मुगल गार्डन बनाया था, जो अभी नाम इसका अमृत उद्यान हो गया है, ठीक है। इतना आपको याद रखना है। इसके बाद देखें अभी अभी आंध्र प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर हैं जगन मोहन रेड्डी, उन्होंने अपनी राजधानी जो है वो चेंज की है, बताई है कि अब जो राजधानी है वो विशाखापट्टनम होगी, ठीक है। थोड़ा सा समझिए, विशाखापट्टनम जो है आंध्र प्रदेश की अब नई राजधानी होगी। तो थोड़ा सा इनको समझते हैं। देखो पहले आप समझिए आंध्र प्रदेश के बारे में। 1953 1953 में आंध्र प्रदेश राज्य भारत का प्रथम भाषा के आधार पर बनने वाला राज्य था। भाषा के आधार पर बनने वाला प्रथम राज्य कौन सा था? तो आंध्र प्रदेश था 1953 में, ऐसे याद रखना है। उसके बाद क्या होता है, देखो थोड़ा इधर ही बता देते हैं। 1953 आंध्र प्रदेश बना, किसके आधार पर बना है? तो भाषा के आधार पर, ठीक। उसके बाद 2014, 2014 में तेलंगाना, तेलंगाना जो है आंध्र प्रदेश से अलग हो गया और इसकी राजधानी जो है वो हैदराबाद हो गई, ठीक है। और कहा गया कि जब तक ये अपना आंध्र प्रदेश अपना राजधानी नहीं बना लेता तब तक क्या करेगा, हैदराबाद के साथ मैनेज करके मर्ज करके चलेंगे। मगर देखिए 2015 में ही घोषणा हो गई कि अमरावती, अमरावती जो है वो आंध्र प्रदेश की नई राजधानी होगी, ठीक है, याद रखिएगा अमरावती जो है आंध्र प्रदेश की नई राजधानी होगी। उसके बाद 2020, 2020 में जगनमोहन रेड्डी जो है, आ, जी है, वो उन्होंने क्या किया, उन्होंने तीन राजधानी डिक्लेयर कर दी कि तीन राजधानी बनाएँगे, यानी तीन जगह पे राजधानी बनाएँगे, ठीक है। तीन जगह देखिए, इसी में देख लीजिए मैप में, देखिए एक आपका बनाएँगे अमरावती, ये अमरावती एक हो गया, एक आपका बनाएँगे कुरनूर बनाएँगे कुरनूर, और तीसरा बनाएँगे विशाखापट्टनम, यानी तीन राजधानियाँ होंगी आंध्र प्रदेश की, तीन राजधानियाँ होंगी ऐसे करके। बहुत विरोध भी हुआ, बोले मैनेज करने में भी दिक्कत होगी। लास्ट 2023 में इन्होंने बोला कि नहीं अब तीन नहीं होगा, एक ही राजधानी होगी और वो होगी विशाखापट्टनम। तो याद रखिएगा आंध्र प्रदेश की नई राजधानी कौन सी होगी, विशाखापट्टनम होगी। क्यों होगी, देखिए ये आपका नेशनल हाईवे वगैरह से जुड़ा हुआ है, सीधा नेशनल हाईवे से जुड़ा है। साथ साथ देखिए ये बहुत बड़ा पोर्ट भी है, ठीक है, श्री समुद्र मार्ग से भी जुड़ा हुआ है और आपके फ्लाइट वगैरह इंटरनेशनल फ्लाइट भी आती है। तो ये तीनों तरीके से, यानी जल मार्ग, आपका सड़क मार्ग और वायु मार्ग, तीनों से जुड़ा हुआ है। इसीलिए लास्ट में विशाखापट्टनम को आंध्र प्रदेश की राजधानी डिक्लेयर किया गया है, ठीक है। तो इसको याद रखना है, थोड़ा सा हिस्ट्री भी याद रखेगा। उन्नीस सौ तिरपन में आंध्र प्रदेश राज्य बना, फिर 2014 में उससे अलग होगा तेलंगाना बना, फिर 2015 में अमरावती डिक्लेयर हुई और 2020 में तीन राजधानियां डिक्लेयर हुई थी और लास्ट में 2023 में है आपका आंध्र प्रदेश जो आपका विशाखापट्टनम है वो आपकी राजधानी बनी। उसके बाद लास्ट देखिए अभी अभी हम हम लोगों ने भारतीय तटरक्षक का सैंतालीसवां स्थापना दिवस मनाया है एक फरवरी को। एक फरवरी को हम लोगों ने भारतीय तटरक्षक जो कोस्टल गार्ड है उनका सैंतालीसवां स्थापना दिवस मनाया है। इसकी स्थापना हुई थी 1977 में और ये विश्व का फोर्थ लार्जेस्ट आपका कोस्टल गार्ड है, ठीक है। इंडिया का जो कोस्टल गार्ड है, जो भारतीय तटरक्षक बल है, ये विश्व में चौथे नंबर पे आते हैं। तो याद रखिएगा एक फरवरी को हम लोग क्या मनाते हैं, तो तटरक्षक बल के रूप में, तट कोस्टल गार्ड के रूप में मनाते हैं, ठीक है। इसको याद रखना है और आज के लिए इतना ही रखते हैं। ठीक।